ચૂંટણી ચક્રવ્યૂહમાં આપણે વિશેષ મુલાકાતો પણ લેતા રહીએ છીએ. તે બાબતે આપણે આજે દૂરદર્શન દિલ્હીના સિનિયર જર્નાલિસ્ટ અશોકભાઈ શ્રીવાસ્તવ આપણી સાથે જોડાયા છે. અશોકભાઈ સાથે આપણે વાતચીત કરીએ. અશોક जी, क्या लग रहा है gujarat के चुनाव में, आप gujarat में घूम रहे हो, क्या लग रहा है आपको इस बार का चुनाव आप कैसे देख रहे हो?
आ, मैंने gujarat चुनाव बहुत सालों से देखता आया हूँ। इस बार लग रहा है कि जैसे चुनाव में कोई करंट नहीं है, और, अ, करंट नहीं है तो उसके, उसका एक ही मायने लगता है कि, अ, अभी तक विपक्ष जो है सरकार को घेरने में नाकाम रहा है। तो मुझे लग रहा है लगभग लगभग ये चुनाव, अ, एक तरफा है। एक तरफा का मतलब ये नहीं है कि क्लीन स्वीप जैसा, congress के कुछ पॉकेट्स हैं, उन पॉकेट्स में congress हमेशा अच्छी करती रही है, तो congress की वो पकड़ बरकरार है। लेकिन मोटे तौर पर जैसे मैंने कहा 2017 में जब हम आए तो ऊपर से दिख रहा था कि चुनौती है। और, अ, बड़ी दिलचस्प बात है वहाँ भाई, मैं उस समय जब ये 2017 का चुनाव वा-, करके दिल्ली वापस जा रहा था तो मैंने एयरपोर्ट से एक ट्वीट किया, और मैंने ट्वीट किया कि भाई bjp सरकार तो बना लेगी लेकिन 100 के नीचे निपट जाएगी। और आप देखिए उस वक्त 99 सीटें आई थी। और मेरा ये मानना है कि अगर पिछले विधानसभा चुनाव में नरेंद्र modi, प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने अपनी ताकत जिस तरह से लगाई थी, अगर वो नहीं लगाते तो पिछला चुनाव bjp के लिए लगभग लगभग फंस गया था, लेकिन वहां से निकल। लेकिन इस बार वो सिचुएशन नहीं दिख रही। इस बार लग रहा है कि bjp आराम से, मेरा अपना अनुमान है कि 110-120 सीटों तक bjp आराम से ले रही है। और उसके पीछे जो बड़ा कारण मुझे लगता है, एक तो आम आदमी पार्टी की एंट्री, क्योंकि आम आदमी पार्टी बेसिकली congress के वोट बैंक में सेंध लगा रही है, तो कहीं-कहीं डैमेज करेगी। आम आदमी पार्टी कोई ताकत नहीं है लेकिन वो डैमेज कर रही है तो वोट कहीं काटेगी। और दूसरा, congress जो सेल्फ गोल करती है वो एक बार फिर congress सेल्फ गोल कर रही है, और इसके कारण मुझे लगता है bjp के लिए थोड़ा आसान हो गया।
सर, आप बता रहे हैं कि 2017 में 99 सीटें आ रही, आई थी भारतीय जनता पार्टी की और congress की, अ, 72, 72 के आसपास आई थी।
77, हाँ, हाँ, हाँ।
तो लास्ट टाइम इतना बहुत ही उत्साह था लोगों को कि हमारे gujarat के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र भाई modi दिल्ली में जाके बैठे, तो फिर एक बार modi सरकार। तो इस बार ऐसा माहौल नहीं लग रहा है और bjp पूरे gujarat में लड़ रही है, एक ही चेहरे से लड़ रही है नरेंद्र modi के, और congress पास तो कोई चेहरा नहीं है, फिर भी एक माहौल बना है। परंतु इस बार ऐसा लग रहा है कि आम आदमी पार्टी जो दिल्ली में सरकार बनाई है और पंजाब में केजरीवाल जी ने जो सरकार बनाई है, वो वापस gujarat में कुछ न कुछ नए वादे लोगों को बता रही है, gujarat की जनता को कुछ नए नए स्कीमें बता रही है, बिजली दे-, बिजली में इतना माफ़ी देंगे, इतना हम ये देंगे, ये पैकेज देंगे, और ये लोभे, लोभानी जाहिरात कर रही है। उसके बारे में आप क्या क्या कहेंगे?
अच्छा, आप ही बताओ, gujarat का आदमी क्या फ्री फंड की चीज़ों में यकीन करता है? gujarat का आदमी बड़ा मेहनती है देखिए, और मैं देखता हूँ यहाँ पर लोग ये सोचते हैं कि कैसे, और वो दो पैसे के लिए चिंता नहीं करता। मुझे इतने सालों में अपने कितने दोस्तों को जानता हूँ, यहाँ पे मैंने कभी नहीं देखा कि वो जब आओ सेवा खातिर प्यार मोहब्बत ऐसे लुटाते हैं वो लोगों पर, वो कुछ नहीं सोचते। तो मुझे नहीं लगता कि gujarat का जो लोग हैं वो एक हज़ार रुपये बिजली का बिल, दो हज़ार रुपये बिजली का बिल या एक हज़ार रुपये महिलाओं को, वो कुछ छोटा मोटा वर्ग ज़रूर जा सकता है, लेकिन मोटे तौर पर मुझे लगता है gujarat में ये नहीं चलेगा। दूसरी चीज़ क्या हो रही है, आम आदमी पार्टी साइड बाय साइड जो है यहाँ पे वादे तो करती है, लेकिन पिछले कुछ समय में हम देखिए आम आदमी पार्टी लगातार एक्सपोज हो रही है। सबसे बड़ा ब्लंडर आप देखिए चुनाव के बीच में जो है वो सत्येंद्र जैन का जो वीडियो आया और उस वीडियो को कह दिया गया, पहले आम आदमी पार्टी ने कह दिया तो फिजियोथेरेपी करवा रहे थे, अब पता चला वो तो बलात्कार का आरोपी, अपनी बेटी का बलात्कार का आरोप जिस पर उससे वो सत्येंद्र जैन जेल में मालिश करा रहे थे। तो मुझे लगता है ये सब चीज़ें गुजर gujarat के लोगों के मन पर असर डालेगी। तो मैं आम आदमी पार्टी को कोई ताकत नहीं मानता हूँ और gujarat में तो कतई नहीं मानता हूँ, gujarat को जितना मैंने समझा है। ज़रूर कुछ पॉकेट्स में, फिर कहूँगा कुछ पॉकेट्स में, क्योंकि gujarat में आप ये देखिए एक बात है कि विधानसभा चुनाव की अगर आप बात करें तो bjp कितना ही कर ले, पचास फीसदी वोट ऐसा ज़रूर है जो bjp के खिलाफ रहता है। bjp फिफ्टी परसेंट तक जाती है, बावन पचपन तक जाती है, लोकसभा चुनाव में साठ परसेंट जाता है bjp का आंकड़ा। तो पचास परसेंट में आप मानिए कि चालीस पैंतालीस फीसदी पर ऐसा वोटर है जो bjp को चाहता है कि इनको नहीं जिताना, वो हमेशा gujarat में रहा है। वो वोटर जो है वो congress का उसका पैंतीस चालीस फीसदी वोटर था, लेकिन अब उस पैंतीस चालीस फीसदी में से ही तो आम आदमी पार्टी लेके जा रही है, तो वो congress को नुकसान पहुंचा रही है। bjp का वोट इंटैक्ट है और bjp का वोट कई चीज़ों से बढ़ भी सकता है, और उसके कारण ये है, जैसे पिछली बार जैसे मैंने कहा ना, जो कुछ विरोध था उन वो विरोध अब दिखाई नहीं दे रहा bjp के खिलाफ। महंगाई बेरोजगारी के मुद्दे उठाए जाते हैं, लेकिन वो उस हिसाब से इतने बड़े मुद्दे नहीं हैं आज रहे। आ, तो नरेंद्र modi दुनिया में देखिए उनकी लोकप्रियता, अभी जी ट्वेंटी के जो आए उनकी लोकप्रियता नरेंद्र modi की लगातार बढ़ रही है। ओवरऑल देश में जो है इस वक्त बहुत एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर जैसा देश में ही नहीं है, gujarat में भी कहीं नहीं दिखा मुझे एंटी इनकम्बेंसी जैसा। तो ऐसे में bjp के लिए राह आसानी हो गई है। ये ज़रूर है कि bjp के पास चेहरा नहीं है, भूपेंद्र पटेल ज़रूर मुख्यमंत्री हैं, लेकिन वो कोई चेहरा ऐसा नहीं है। लेकिन अगर gujarat की बात करेंगे तो पिछले चुनाव में भी चेहरा तो नरेंद्र modi थे, चाहे चीफ मिनिस्टर कोई भी रहा, तो नरेंद्र modi के नाम पर ही bjp जहां जीतती है, और वो बड़ा स्वाभाविक भी है क्योंकि modi gujarat के हैं, gujarat की आइडेंटिटी, gujarati अस्मिता, ये सब मुद्दे जो है नरेंद्र modi के साथ जुड़ जाते हैं। और फिर मैं कहता हूँ congress सेल्फ गोल करती है, congress में कहीं ना कहीं जो है रणनीतिकार नहीं है, congress के पास जो है ना अच्छे राहुल गांधी को कौन सलाह देता है, मुझे समझ में नहीं आता। अब आप सोचिए gujarat चुनाव के बीच मेधा पाटकर के साथ तस्वीर उनकी आ जाना, इससे बड़ा सेल्फ गोल क्या होगा? अब आप gujarati लोगों को क्या मैसेज दे रहे हैं? तो ये सारे कारण है जिसके कारण bjp की जीत आसान दिखाई देती है।
सर 2017 में पाटीदारों का आंदोलन चल रहा था, फिर भी भारतीय जनता पार्टी की 99 सीट आई थी। हाँ। मगर मुझे ऐसा लग रहा है कि इस बार आपके कारण, आप पार्टी जो अरविंद केजरीवाल की पार्टी है, उन उनके कारण प्राइम मिनिस्टर, देश के प्राइम मिनिस्टर पूरे gujarat में घूम रहे हैं, ऐसा लोगों का मानना है। इतना सब क्यों प्राइम मिनिस्टर को घूमना चाहिए? आज इतनी सब सभाएं कर रहे हैं तो लोगों के दिमाग में ये लग रहा है कि आम आदमी पार्टी केजरीवाल से भारतीय जनता पार्टी को कुछ हाव हो गया है कि भाई कहीं ये वापस gujarat नहीं कब्जा कर ले, जैसे दिल्ली कब्जा कर लिया, पंजाब कब्जा कर लिया, तो कहीं gujarat में केजरीवाल की एंट्री नहीं हो जाए। इसके कारण प्रधानमंत्री आज कई दिनों से gujarat के दौरे पे, आपको क्या लग रहा है?
नहीं, केजरीवाल को bjp उस तरह से चुनौती, जितना मैं bjp के नेताओं को जानता समझता हूँ, bjp के सामने ये चुनौती नहीं है कि वो जो अरविंद केजरीवाल कह रहे हैं कि हम सत्ता में आ जाएंगे, वो लिख के दे रहे हैं congress पांच सीटों पर सिमट जाएगी। मतलब मुझे तो समझ में नहीं आता कि congress पांच सीटों पर कौन सी दुनिया में रह रहे हैं केजरीवाल, वो इशू नहीं है। लेकिन bjp को, bjp शायद पहले तक, पंजाब चुनाव से पहले तक आ, शायद आम आदमी पार्टी को इतना सीरियसली नहीं लेती थी, लेकिन अब मुझे लगता है bjp थोड़ा सीरियसली ले रही है, क्योंकि bjp को लग रहा है कि इनका अगर इनका इनकी बढ़त को कहीं ना कहीं रोकना है, तो bjp ने, bjp की स्ट्रैटेजी ये है कि आम आदमी पार्टी पांच सीटों के अंदर अंदर सिमट जाए। इसकी स्ट्रैटेजी ये नहीं है कि ये बड़ी ताकत है हमें करना है, तो पांच के अंदर अंदर सिमट जाए। और bjp एक बार फिर, क्योंकि अब देखिए इन चुनावों के साथ ना, gujarat चुनाव के नतीजों के साथ हिमाचल नतीजे, 2024 की लड़ाई शुरू हो जाएगी, तो bjp एक मैसेज देना चाहती है। अगर आप सोचो ना, अगर gujarat में bjp किसी तरह से हारती है या कुछ ऐसा उल्टा नतीजा आता है, तो आप 2024 की लड़ाई में कैसे जाएंगे जब प्रधानमंत्री के अपने स्टेट में ऐसा हो जाए। इसलिए bjp जोर लगा रही है bjp को, और bjp जोर, फिर मैं कह रहा हूं, bjp का जोर है कि 100 प्लस सीटें लाकर इस बार लानी है। bjp का जोर उस पर है, congress को पांच से कम पे समेटना है, इस चीज पे जोर है। तो इसलिए bjp उस हिसाब से, और प्रधानमंत्री की अपनी शैली है, वो हर चुनाव को इस तरह से गंभीरता से लेते हैं। bjp वो पीएम को भी पता है कि पूरी bjp उन्हीं के कंधे पे है। यहाँ तो मैं सुन रहा था कि कई विधायक जो है modi के नाम पर ही वोट मांगते हैं, तो उनको पता है, प्रधानमंत्री को भी पता है कि भाई मैं ताकत हूँ, अगर मैं नहीं उतरूंगा तो शायद दिक्कत हो जाएगी।
नहीं, हम लोग भी कई जगह जाते हैं तो लोग बोलते हैं कि हम उम्मीदवार को नहीं देखते, मगर सिर्फ नरेंद्र modi के चेहरे को देख के भारतीय जनता पार्टी को वोट। मगर मुझे ऐसा लग रहा है कि रूरल एरिया में congress बहुत साइलेंट से चल रही है, तो उनमें सीटों में बढ़ावा हो सकता है, आपको क्या लगता है?
वो तो वो तो प्रधानमंत्री ने खुद कहा कि congress बड़ा साइलेंट तरीके से काम कर रही है गांव में, वो गांव में तो कर रही है, इसमें कोई दो राय। और वो congress का पैटर्न है, शहरी क्षेत्रों में तो bjp आपको गांव में तो अच्छी टक्कर देती है।
तो फिर मैं कह रहा हूँ कि congress कुछ कल एक बड़ी मज़ेदार बात हुई, कल एक यहाँ के वरिष्ठ पत्रकार ने मुझे एक बड़ी दिलचस्प बात की। उन्होंने कहा कि यहाँ के लोगों के दिलों में congress ज़िंदा है, लेकिन कांग्रेसियों के अंदर congress ज़िंदा नहीं है। दिक्कत ये है। तो प्रॉब्लम मैं फिर कह रहा हूँ कि congress में कोई ढंग का स्ट्रैटेजी बनाने वाला नहीं है। congress में कोई नेता, मैं फिर gujarat का हम सब जानते हैं, वीर सावरकर को gujarat चुनाव के बीच में गाली देना, मेधा पाटकर के साथ नजर आना, प्रधानमंत्री के ऊपर ये हमला कर देना कि औकात दिखा देंगे, ये सब congress कहाँ से ढूंढ कर लाती है? मतलब कि आपको पता है कि चुनाव है फिर भी आप ऐसी बेवकूफ़ियाँ करते हैं, आप bjp को बिल्कुल रास्ता दे देते हैं। तो ये तो congress को सोचना है कि वो कैसे करेगी, क्योंकि माहौल हो सकता था, चीज़ें हो सकती थी, मुद्दे आप उठा सकते थे, लेकिन आपके पास वो नेतृत्व क्षमता नहीं है, congress के पास वो स्ट्रैटेजी नहीं है, वो तो इसलिए congress जो है पिछड़ जाती है, मेरा ये मानना है।
सर, आप डीडी news के खूब सिनियर जर्नलिस्ट हो, मैं कई सालों से आपको देख रहा हूँ, क्या लग रहा है इस बार gujarat के अंदर, आपको क्या लग रहा है? लोग ऐसा बता रहे हैं कि कुछ चेंजेस सौराष्ट्र के अंदर आने वाला है, तो आप क्या मानते हो? और congress के पास जो विरोध पक्ष में है, फिर भी लोग तक जो लोगों की बात पहुंचाना चाहिए, जो विरोध पक्ष जैसा होना चाहिए, वो gujarat में है नहीं, इसके कारण वो लोग निष्फल गए, तो आप कैसे मानते हो?
मैं एग्जैक्टली वही मानता हूँ। देखिए, माहौल हो सकता था, congress अगर स्ट्रैटेजी बनाकर उतरती, कुछ करती तो शायद आप चुनौती दे सकते थे, लेकिन आज चुनौती देने की कम से कम आज की सिचुएशन, आज आज जो मेरा रेशो है वो ये है कि bjp दो सीटों पे जहां जीत रही है, congress एक सीट जीत रही है, यानी कि बिल्कुल 60 और 120 मान के चलिए, इस तरह की कुछ आंकड़ा बनता दिख रहा है। अब चुनाव प्रचार जैसे जैसे आगे बढ़ेगा, लेकिन अब चुनाव प्रचार में congress के पास कौन से आ, मुद्दे हैं, या मुद्दे छोड़िए कौन से चेहरे हैं। राहुल गांधी एक दो दिन आएंगे फिर उसके बाद चले जाएंगे, और उसके बाद आपके पास कौन से चेहरे हैं जो यहाँ प्रचार करेंगे? मल्लिकार्जुन खड़गे को यहाँ पर कांग्रेसियों ने खुद पोस्टर में जगह नहीं दी, तो लोग उनको क्यों, कैसे मल्लिकार्जुन खड़गे के नाम पर? तो congress में कौन नेता हैं जिनके नाम पर लोग यहाँ वोट कर देंगे? ये बड़ी समस्या है। gujarat में congress के पास कोई ठीक नेतृत्व नहीं है। आप जानते हैं जो यहाँ के नेता थे उनके साथ कई कई तरह के विवाद रहे, तो ये सारी चीज़ें हैं जो congress को कमज़ोर बना देती हैं। अगेन सौराष्ट्र हो, चाहे हम साउथ gujarat की बात करें, वहाँ पर कुछ सीटें ज़रूर ऐसी लग रही हैं जो bjp शायद गंवा सकती है, लेकिन उसके बदले में bjp, देखिए bjp की एक बात है, वो स्ट्रैटेजी बहुत तगड़ी बनाती है, और आज एक एक दिन पहले या एक महीने पहले नहीं, वो एक साल पहले bjp जिन सीटों पर कभी नहीं जीतती यहाँ पर, वो उन सीटों पर एक साल पहले, डेढ़ साल पहले से काम करना शुरू कर दिया था। तो इस बार ये भी हो सकता है आदिवासी इलाकों में या ऐसी जगह पे जहाँ bjp हमेशा लूट करती रही है, वैसी कुछ सीटें bjp ले ले, क्योंकि bjp को bjp को भी पता है कई पॉकेट में हम, हमारे हाथ से सीटें जाएंगी, तो उसकी भरपाई कहाँ से कर सकती है, उसने पहले से ही काम करना शुरू कर दिया। ये स्ट्रैटेजी जो है congress में इसका अभाव दिखता है, तो इसका फायदा bjp को मिलता है।
सर, gujarat के अंदर भारतीय जनता पार्टी की bjp की सत्ताईस साल से सरकार है, मगर इस बार ऐसा लग रहा है पूरे gujarat के अंदर ते त्रिपक्षीय जंग, इतने तीन लोग पक्ष खड़े हैं, bjp, congress और आम आदमी पार्टी। वो लोगों को अभी ये मर्तबा, पहले कई साल पहले ऐसा होता था कि दो ही पक्ष थे, congress या bjp, दो ही सिलेक्ट करना था तो लोग नरेंद्र modi ji को ही वोट देते थे, मगर ये मर्तबा लोग बता रहे हैं कि भाई केजरीवाल जी आए हैं तो gujarat में कुछ नया करेंगे, तो इस बार त्रिपक्षीय जंग हमारे gujarat में हो रहा है, तो उसके बारे में आप क्या क्या कहेंगे?
आ, 2007 में शायद, मुझे अगर ठीक से मैं या रिकॉल कर रहा हूँ, 2007 में जब मैं यहाँ पर आया था तो उस वक्त केशु भाई पटेल जो हैं अपनी पार्टी बनाकर लड़ रहे थे, और तब सब जगह यही बात चल रही थी कि केशु भाई पटेल, आप वो सोचिए पाटीदार नेता, इतना बड़ा मुख्यमंत्री रहे तो bjp को बड़ा डेंट पहुंचा देंगे। तो वहाँ गांव-गांव में जाता था, वहाँ तो केशु भाई की हवा भी मुझे दिखती थी, लगता था कि केशु भाई का, लेकिन नतीजे क्या है हम सब ने देखा है। आप अगर देश के चुनावी नतीजे उठा के देखेंगे तो लोग जो हैं, लोगों को लगता है कि जब तक तीसरी कोई पार्टी आ, बिल्कुल चुनाव जीतने के कगार पे नहीं, तब तक लोग उसको वोट नहीं देते। अगर देखिए आम आदमी पार्टी पंजाब में पिछला चुनाव, ये चुनाव तो वो जीत गए सौ से ज़्यादा, आम आदमी पार्टी का पिछले चुनाव का रिकॉर्ड देखिए, पिछले चुनाव में राघव चड्ढा ने, इन्हीं राघव चड्ढा ने कहा था कि अगर हमारी सौ से कम सीटें आई तो मैं राजनीति छोड़ दूंगा, और कितनी सीटें हैं आपको पता है, सुपड़ा साफ हो गया आम आदमी पार्टी का। लेकिन आम आदमी पार्टी ने पाँच साल फिर उसके बाद वहाँ काम किया, congress ने वहाँ पर कुल्हाड़ी रखी हुई थी, अपना पैर दे के मार दिया, आम आदमी पार्टी की सरकार आ गई। तो आम आदमी पार्टी जब तक वहां पर मजबूत स्थिति में नहीं हुई, congress वहां सुसाइड करने की स्थिति में नहीं हुई, तब तक पंजाब के लोगों ने सत्ता वहां सौंपी नहीं आम आदमी पार्टी को। सेम चीज मैं gujarat के बारे में कहूंगा, congress सुसाइड करने के मोड में दिखती है, लेकिन आम आदमी पार्टी अभी यहाँ पर gujarat में वैसी सिचुएशन में नहीं दिख रही है कि वो सरकार बनाने की सिचुएशन में, केजरीवाल जितने भी दावे करे, तो जब तक वो दिखेंगे नहीं तब तक लोग उनको विकल्प के रूप में देखेंगे नहीं। इसलिए मेरा मानना है कि कुछ पॉकेट्स को छोड़कर आम आदमी पार्टी का प्रदर्शन बहुत ख़राब रहेगा। देखिए, मैं तो चुनाव कवर यूपी में इन्होंने बहुत दावे किए थे, उत्तराखंड में बहुत दावे किए थे, गोवा, मणिपुर, कई जगह पे इन्होंने बहुत दावे किए थे और बड़ी तेज़ी से इन्होंने किया था, और ये मीडिया इनका मैनेज करते हैं तो इनकी नज़र भी आती है, लेकिन नतीजों में वैसा नहीं होता। तो मेरा खुद का मानना है आम आदमी पार्टी केजरीवाल पाँच से ज़्यादा सीटें नहीं जीतेंगे, ये मेरा मानना।
आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि विपक्ष में आम आदमी पार्टी यहाँ gujarat में, जैसे हमारे यहाँ surat महानगर पालिका में पहले congress विपक्ष में कई सालों से चल रही थी, अभी यहाँ ऐसा हो गया है कि विपक्ष में आम आदमी पार्टी हो गई, तो gujarat में भी विपक्ष में आ सकती है, आपको क्या लग रहा है?
नहीं, देखिए, महानगर पा, जो नगर पालिकाओं के चुनाव होते हैं वो एक अलग फैक्टर पर होते हैं, वहाँ पे छोटी छोटी सीट होती हैं, व्यक्ति का पर्सनल वो बहुत होता है। और फिर अगेन मैं कहता हूँ कि आ, लोगों को ये लगा कि भाई congress नहीं हरा पा रही है तो आम आदमी पार्टी शायद bjp को, इसलिए उन्होंने वोट दे दिया। लेकिन अल्टीमेटली वो वही वोट था जो congress का था, वो आम आदमी पार्टी को शिफ्ट हुआ। लेकिन पूरे gujarat में देखिए संगठन के लेवल पर आज भी आप ये मानिए कि congress का संगठन gujarat में है। ऐसा नहीं है कि congress के कार्यकर्ता आपको हर गांव में मिलेंगे। आम आदमी पार्टी के साथ ऐसा नहीं है कि उसके कार्यकर्ता हर जगह मिलेंगे। वोटर को निकालता कौन है? आप, आप एक बार आप रोड शो कर लें, आपकी भीड़ जुट जाए वो ठीक है, लेकिन कार्यकर्ता आपका जो दिन रात रहता है वो उस वो बड़ी ताकत होती है। तो congress के कार्यकर्ता हैं, इससे आप इनकार नहीं कर सकते। आम आदमी पार्टी को अभी gujarat में खड़ा होने में वक्त लगेगा। अगर तब तक उनकी दिल्ली की सत्ता नहीं ढह गई तो वो ज़रूर gujarat में ग्रो कर सकते हैं। लेकिन अगर दिल्ली की सत्ता ढह गई और जिस तरह से लगातार वो एक्सपोज हो रहे हैं, एक के बाद एक उनके झूठ पकड़े जा रहे हैं, अगर वैसा ही रहा तो मुझे नहीं लगता कि gujarat एक्सेप्ट करेगा केजरीवाल को।
सर, congress ऐसा बोल रही है कि gujarat के अंदर महंगाई, भ्रष्टाचार और बेरोजगारी बहुत बड़ी है, तो क्या ये मुद्दे पे कितना सफल होगी congress, आपको क्या लग रहा है?
देखिए, मुद्दे हर चुनाव में उठते हैं। बेरोजगारी का मैं देख रहा था, बेरोजगारी आ, आ, एक मुद्दा है पूरे देश भर में, लेकिन मुझे लग रहा है कि gujarat में इतना बड़ा मुद्दा बेरोजगारी नहीं दिखता। अभी हम सूरत में बैठे हैं, सूरत तो पता नहीं किस किस को रोजगार देता है। तो बेरोजगारी, हाँ, महंगाई का मुद्दा ज़रूर है, आम आदमी को पिंच करता है, इसमें कोई दो राय नहीं। अब फिर कह रहा हूँ कि ये मुद्दे ऐसे हैं जिस पर congress अगर स्ट्रैटेजी बनाकर अच्छे से काम करे तो आ, काम कर सकती है। लेकिन आप देखिए ना, राजस्थान में महंगाई के ऊपर रैली होती है, राहुल गांधी वहाँ जाते हैं, महंगाई पर रैली होती है। महंगाई की रैली में वो कम से कम तीन दर्जन बाद बार आरएसएस आरएसएस हिंदुत्व हिंदुत्व की बात करते हैं। तो महंगाई की आप अगर खुद अपना गोल पोस्ट चेंज कर लोगे तो जनता को क्या पता चलेगा। महंगाई आप कह रहे हो तो महंगाई लोगों को बताओ ना, महंगाई कैसे है और क्यों है और कैसे इस ये सरकार महंगाई के मोर्चे पर नाकाम रही है। आप वो छोड़कर वीर सावरकर की आप बात करने लोगे, वो छोड़कर मेधा पाटकर के, चुनाव छोड़कर आप भारत जोड़ो यात्रा पे निकल जाओगे, तो ये सब गिमिक ना लोग पसंद नहीं करते। महंगाई मुद्दा है, लेकिन congress सवाल है कि क्या congress ने उस पर उतनी उतनी उस, उस तरह से काम किया, वो नहीं करा। और इसलिए मैं ये मुद्दे होने के बावजूद लोगों को लगता है विकल्प नहीं है, तो फिर वो bjp के पास ही जाते हैं।
सर, मुझे ऐसा लग रहा है कि congress को अभी कोई भी स्टेट की पड़ी नहीं, कहीं सीनियर लीडर ने राजीनामा रख दिया, कहीं सीनियर नि-, निष्क्रिय हो गए, तो इसके पीछे क्या कारण? नेशनल लेवल पे भी आप देखते हो, दिल्ली में भी कपिल सिब्बल देख लो, बहुत सब लीडर है जो साइड टेक हो गए, गुलाम नबी आज़ाद, आज़ाद, ये सब लोग congress छोड़ के निष्क्रिय हो गए या कहीं और चले गए, तो उसके पीछे का आपको क्या लग रहा है, क्या कारण?
गुलाम नबी उसके पीछे का मुझे जो कारण लग रहा है, मुझे सबसे बड़ा कारण लग रहा है congress की नेतृत्व, जो शीर्ष नेतृत्व है उसमें बहुत कंफ्यूजन है।
राहुल, प्रियंका, सोनिया, ये परिवार के तीन लोग हैं और ये तीन लोग भी इन तीन में भी मुझे देखिए सोनिया जी का नेतृत्व एक अलग बात थी। सोनिया गांधी ने किस तरह से congress को खड़ा किया इसमें हमको मानते हैं, उनका एक था नेतृत्व क्षमता थी। राहुल और प्रियंका में नेतृत्व क्षमता नहीं है। इसका सबसे बड़ा उदाहरण आपको दिखाई देता है congress अध्यक्ष का चुनाव। अशोक गहलोत जैसा नेता जो परिवार का इतना लॉयल था, जो congress का इतना कद्दावर नेता, आपने अशोक गहलोत के साथ क्या किया? जो पीछे की कहानी हम जो मीडिया में हम हमको समझ आता है, जो हम जानते हैं, वो ये कि अशोक गहलोत को कहा गया अध्यक्ष बनो, ठीक है, उनको अध्यक्ष बन, लेकिन वो उनको अध्यक्ष बनने से पहले ही, जब जबकि पर्चा भी नहीं भरा, उसके पहले आपने सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाने का वादा कर दिया। अब अशोक गहलोत को लगा यार मुझे दिल्ली में बुला रहे हैं, इधर इनकी ताजपोशी करने, कहीं ऐसा ना मैं इधर का नहीं रहूँ उधर का नहीं रहूँ। अशोक गहलोत नट गए। आपने देखा क्या ड्रामा हुआ। और अल्टीमेटली आज राजस्थान में क्या हुआ, राजस्थान में आज दो खेमों में congress बुरी तरह से बट गई है। अशोक गहलोत जैसे नेता को आपने सोनिया गांधी के कहने के बावजूद वो मीटिंग के लिए नहीं आए, पर्यवेक्षक से मिलने नहीं आए। आप सोचिए इतने लॉयल नेता को आपने बगावत करने में मजबूर कर दिया, क्योंकि आप उसके घर में जाकर उसके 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 घर में जाकर उसकी पूंछ में आग लगा रहे हो। ज़रूरत क्या थी? आप एक बार अध्यक्ष बनने देते अशोक गहलोत को, बन जाते, फिर कहते कि भाई आप सत्ता आप किसी युवा को सौंप दो। आपने उनको बनने से पहले, और इसके पीछे जो पूरी कहानी है वो ये कि आ, सोनिया आ, की राहुल और प्रियंका जी ने तय कर लिया था कि सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाना, वादा कर दिया था, इसलिए उन्होंने सारा गेम किया। अब इसमें किसकी गलती है? congress के शीर्ष नेतृत्व की गलती, और किसकी आप गलती मानेंगे? तो ये सारी चीज़ें, इसलिए गुलाम नबी आज़ाद जैसे नेता को आपने अपने पास रख पाए। फिर कहते हैं कि पुराने नेता छोड़ रहे हैं, ये congress के लोग कहते हैं ना कि पुराने नेता छोड़ रहे हैं क्योंकि इनका इनको लगता था कि आ, पार्टी जो है पुराने तरीके से चले। लेकिन जयवीर शेरगिल तो नया नेता था, सुष्मिता देव तो नई ने, युवा नेता है। congress राहुल राहुल गांधी की ये किचन कैबिनेट का हिस्सा थे, इन्होंने छोड़ दिया साथ। शशि थरूर, मतलब आ, आप मतलब कर क्या रहे हैं, ये बिल्कुल समझ में नहीं आता। मैं बार बार इसीलिए कह रहा हूँ congress जो है अपने आप ही कुएं में कूदने के लिए तैयार बैठी है, कोई इसको बताने बताने वाला नहीं है। मुझे समझ में नहीं आता राहुल गांधी के आसपास जो लोग हैं उनको क्यों नहीं बताती कि भाई ये सब डैमेज होगा, ये मत करो ऐसा। मैं बिल्कुल समझ नहीं पाता कि आप क्यों अपने इतने बड़े बड़े नेताओं को आप नहीं संभाल पा रहे, युवाओं को नहीं संभाल पा रहे, किसको संभालेंगे आप?
आपको क्या लग रहा है 2024 में भी फिर एक बार modi सरकार?
आज की तारीख में टक्कर नहीं है, क्योंकि congress राज्यों में बिखरी पड़ी है, congress के पास नेतृत्व नहीं है, रणनीति नहीं है और modi का विकल्प नहीं है आज की तारीख में। और नरेंद्र modi का जो भी है, आप नरेंद्र modi के आलोचक हो सकते हैं, उनके प्रशंसक कुछ हो सकते, लेकिन आपको ये मानना पड़ेगा नरेंद्र modi आज इतना बड़ा ब्रांड हो गए हैं, उनके सामने कहीं कोई नहीं है। और जो भी है, नरेंद्र modi ने कुछ चीज़ें जो है ऐसी करी हैं जिसको लेकर के लोगों को लगता है कि हाँ, अब आप देखिए वैश्विक स्तर पर भी भारत का डंका कैसे बज रहा है, रक्षा क्षेत्र में हमने जो कुछ किया, जो जो सर्जिकल स्ट्राइक करी, जो पाकिस्तान के साथ जिस तरह से हम डील कर रहे हैं, आतंकवाद आप देखिए gujarat में कैसे बम फटते थे, तो ये सारी चीज़ें हैं जो लोगों को लगता है कि नरेंद्र modi ने कई क्षेत्रों में बहुत अच्छा काम किया है, तो उसके लिए कोई विकल्प आज की तारीख में नरेंद्र modi का नहीं है। तो आज अगर चुनाव हो जाए तो मेरा मानना है कि bjp और नरेंद्र modi का देश के पास कोई विकल्प नहीं है और लोग एक बार फिर से नरेंद्र modi को ही वोट करेंगे। जब तक modi ji हैं, मुझे नहीं लगता कि bjp को कोई रिप्लेस कर सकता है, जब तक modi ji bjp में हैं।
દર્શક મિત્રો, આ હતા દી- દૂરદર્શનના દિલ્હીના સિનિયર જર્નાલિસ્ટ એવા અશોકભાઈ શ્રીવાસ્તવ સાથે આપણે વાતચીત કરી. તેમનું કહેવું છે અને તેમના કેટલાક અનુભવો વિશે આપણે વાતચીત કરી, કારણ કે તેઓ આખા દેશભરમાં ચૂંટણીના સમયે તેઓ ફરતા હોય છે અને દેશની હાલની પરિસ્થિતિ શું છે, ચૂંટણીઓ આવી રહી છે અને બે હજાર ચોવીસમાં શું પરિસ્થિતિ રહેશે તે તમામ મુદ્દા સાથે તેમના જોડે વાતચીત કરી. કેમેરામેન સંજય મિસ્ત્રી સાથે વહાબ બેલીમ, ચેનલ સુરત.